आज मैं यहाँ पे उपवास के लिए sabudana khichdi बना रही हूँ और साथ ही मैं tendli ki sabji भी बनाऊँगी। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इस तरह से मिनी sabudana आते हैं ना, वही लिए हैं। तो ये आधा किलो की आज मैं khichdi बनाने जा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो मिनी sabudana है उसे अच्छे से एक पानी से, एक या दो पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है और पानी निकालने के बाद में इसके लेवल तक पानी रख के उसे भिगोने रख दिए हैं। तो रात पर sabudana भिगोने के बाद में आप देख सकते हैं ये अच्छे से फूल चुके हैं और ये देखिए पूरा पानी भी इसका सोख हो चुका है और बिल्कुल ही एक दूसरे से चिटके नहीं है, एकदम खिले खिले से हुए हैं। तो ये देखिए मैं आपको एक प्रेस करके भी बताती हूँ, ये अच्छे से आ, मतलब इसमें पानी में अच्छे से भीग के हो चुके हैं। अब यहाँ पे मैंने ना ये जो सिंगदाने हैं ना, मूंगफली के दाने, उसे रात को ही मैंने अच्छे से रोस्ट करके उसके छिलके निकाल लिए थे। अब मैंने इसे एकदम ही फाइन पाउडर बना लिया है। अगर आप इसे दरदरा रखना चाहे तो भी रख सकते हैं, लेकिन मैं इसे फाइन पाउडर रखूँगी ताकि घर में भी जो रहते हैं ना बूढ़े बुज़ुर्ग, मतलब जिनको दांत नहीं है, वो भी आसानी से खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आलू को भी बॉईल करके ले लिया है और यहाँ पे आप जितना तीखा खाते हैं उतनी आप मिर्ची लें और थोड़े से कड़ी पत्ता। तो यहाँ पे मैं पहले आलू के छिलके निकाल के उसके छोटे छोटे टुकड़े कर देंगे और ये यहाँ पे आप चाहे तो ना कच्चे आलू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसे आपको पहले थोड़ी देर पकाने पड़ेंगे। लेकिन मैंने यहाँ पे आलू को बॉईल करके ले लिया है। अब उसके छिलके निकाल के छोटे टुकड़े कर लिए हैं। हरी मिर्ची को भी मैंने इस तरह से छोटे छोटे लंबे लंबे टुकड़े कर लिए हैं और कड़ी पत्ता उसके पत्ते थोड़े बड़े थे इसलिए मैंने उसके भी छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम घी डालेंगे। तो sabudana khichdi जब भी आप बनाते हैं ना तो उसमें घी का ही इस्तेमाल करें। अब घी अच्छे से गर्म हो गया कि इसमें मैंने थोड़ा सा जीरा ऐड किया। जीरा अच्छे से फूल जाए कि इसमें हम कड़ी पत्ता और हरी मिर्च ऐड कर देंगे और उसे एक सेकंड के लिए अच्छे से सौते कर लेंगे। साथ ही में हम यहाँ पे बॉईल किए हुए, यानी कि बॉईल करके जो छिलके निकाले हुए आलू है ना और टुकड़े किए हुए, उसे ऐड कर देंगे और एक मिनट के लिए उसे फिर से मिला लेंगे। अब यहाँ पे हमने जो sabudana भिगो के रखा हुआ था ना, उसे भी ऐड कर देंगे और साथ ही में थोड़ा स्वाद अनुसार नमक और मूंगफली का जो पाउडर करके रखा है ना, उसे भी ऐड कर देंगे। तो आधा किलो sabudana के लिए मैंने यहाँ पे 300 ग्राम मूंगफली के दाने लिए हैं, तो उसे जिसे मैंने पाउडर कर लिया है अच्छे से। तो मूंगफली का इस तरह से पाउडर करने से क्या होगा ना, sabudana हमारे खिले खिले से बनेंगे। तो यहाँ पे अब इसे मैं मीडियम आंच पे ढक्कन लगा के रख देंगे। तो जब तक ये sabudana khichdi हमारी रेडी होती है तब तक यहाँ पे हम सब्जी का तड़का लगा लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑयल गरम करके उसमें थोड़ा सा राई ऐड किया है। राई अच्छे से फूल गया कि उसमें मैंने कड़ी पत्ता और थोड़ा सा हींग ऐड कर दिया। अब इसमें थोड़ा सा कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और प्याज थोड़ा सा ब्राउन कलर हो जाने तक ना हमें इसे भुनना है। तो ये देखिए यहाँ पे हमारी sabudana khichdi भी अच्छे से रेडी हो चुकी है। बस इतना ध्यान रखना है कि ये बिल्कुल ही नीचे से जले नहीं, इसलिए मैंने हमें गैस की फ्लेम मीडियम ही, मीडियम टू लो ही रखनी है, बिल्कुल हाई फ्लेम पे इसे नहीं पकाना है। अब यहाँ पे ये sabudana khichdi रेडी हो चुकी है, मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है। और सब्जी के लिए हमारे जो प्याज हमने भुनने रखे थे वो भी अच्छे से ब्राउन कलर के हो चुके हैं। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और dhaniya powder. अब इन सारी चीज़ों को यानी कि सारे मसालों को अच्छे से मिलाने के बाद में हमने जो टेंडली कट करके रखी हुई थी ना वो भी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करती हूँ, सुबह अगर मुझे सब्जी बनानी है ना तो मैं रात को ही कट करके रख देती हूँ ताकि सुबह बनाने में आसानी हो। तो यहाँ पे मैंने टेंडली को रात को ही कट करके रख दी थी। अब इसमें थोड़ा सा पानी और नमक मिला के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें क्या करेंगे, अच्छे से मिलाने के बाद में थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे और फिर से इन्हें अच्छे से मिक्स करके कुकर का ढक्कन लगा देंगे। अब दो विसल होने तक हमें इसे वेट करना है। तो यहाँ पे हमारी sabudana khichdi रेडी हो चुकी है खाने के लिए। तो ये देखिए इसे अच्छे से एक बार मिला लेते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल ही इसके दाने एक दूसरे से चिटके नहीं हैं। अब यहाँ पे ना थोड़ा सा मैंने फ्रेश जो नारियल होता है ना किसा हुआ उसे ऐड करेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है sabudana khichdi में। मैंने ना इसमें थोड़ा सा शक्कर और थोड़ा सा लेमन जूस ऐड किया है, लेकिन थोड़ी घाई गड़बड़ी में ना कैमरा बंद हो गया था तो मुझे मतलब मुझे ध्यान में नहीं रहा। तो आप जब भी ये khichdi बनाएं ना sabudana khichdi, तो उसमें लेमन जूस और शक्कर ज़रूर से ऐड करें, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब यहाँ पे मैं बनाने जा रही हूँ dhaniya powder. तो मैं हमेशा dhaniya powder ना घर पे ही बनाती हूँ।
तो
200 ग्राम धनिया को मैंने पहले ही अच्छे से धूप दे दिया था और उसमें से कुछ कचरे रहते हैं ना, पत्थर होता है थोड़ा, वो निकाल ले और इसे अच्छे से धूप में रख दे। अब इसे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ना रोस्ट करने रख देंगे। तो जब इसे आप भूनते हैं ना तो एकदम मीडियम आंच पे ही भुने और अच्छे से इसमें खुशबू आने लगे कि गैस बंद कर दें और हल्का सा ही उसे भुनना है, ज़्यादा नहीं भुनना है। अब इसे ठंडा होने तक हम तब तक यहाँ पे हम चपाती बना लेते हैं। तो यहाँ पे मेरी चपाती भी बन के रेडी हो चुकी है। तो यहाँ पे मेरी मैं कुछ सुबह के लिए दस बारह चपाती बनाती हूँ, लेकिन आज मेरा फास्ट है इसलिए मैं कम ही चपाती बनाऊँगी। तो मैं आज sabudana khichdi अपने लंच बॉक्स में लेके जाने वाली हूँ। अब यहाँ पे हमारा जो dhaniya powder है ना वो बना लेते हैं। तो ये जो साबुत धनिया है वो अच्छे से ठंडा हो चुका है और मिक्सचर का जो बर्तन रहता है ना वो पूरी तरह से ड्राई होना चाहिए, बिल्कुल ही अगर गीला रहेगा ना तो dhaniya powder ख़राब हो जाएगा। अब ये देखिए मैंने इसे अच्छे से पाउडर बना लिया है और यहाँ पे हमारा dhaniya powder बनके रेडी हो चुका है। बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो घर का बनाया हुआ dhaniya powder आप थोड़ा सा भी अगर सब्जी में डालते हैं ना तो उसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए अब यहाँ पे मेरी जो tendli ki sabji है ना वो रेडी हो चुकी है। अब इसमें थोड़ा सा dhaniya powder मिला देंगे। तो ये देखिए घर का बनाया हुआ dhaniya powder की खुशबू ही कुछ अलग होती है और टेस्ट भी अलग होता है। तो मैं अक्सर इस तरह से dhaniya powder घर पे ही बना लेती हूँ, बहुत ही आसान है ये बनाना। तो ये देखिए हमारी सब्जी भी रेडी हो चुकी है। अब ये जो dhaniya powder है ना बचा हुआ, वो मैं ना इस तरह से कांच के जो जार रहती है ना, कांच की जार, उसमें भर के रख देती हूँ। काफ़ी लंबे समय तक ये अच्छा रहता है और कुछ भी सब्जी या बनाते हैं ना तो उसमें अच्छा लगता है घर का बनाया हुआ।
तो आज मेरा फास्ट है, इसलिए आज मैं सिर्फ sabudana khichdi ही लंच बॉक्स में लेके जाने वाली हूँ। और घर में बाकी के लोगों के लिए थोड़ा सा ब्रेकफास्ट के लिए मैंने sabudana khichdi ज़्यादा ही बनाई है क्योंकि सबको पसंद है khichdi. और साथ ही में मैंने दोपहर के खाने के लिए यानी कि घर में जो बाकी के लोग हैं उनके खाने के लिए चपाती और भाजी रेडी कर दी है। तो यहाँ पे मेरा लंच बॉक्स बन के रेडी है। तो इस चैनल पे मैं ऐसे ही बहुत ही आसान सी सिंपल सी रेसिपीज़ बनाने की कोशिश करती हूँ ताकि इसे हर कोई बना सके, आसानी से बना सके। तो आज की मेरी ये रेसिपी का वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे ज़रूर से बताइए। और अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलेंगे फिर से एक नई रेसिपी के साथ।